तो आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास एक ट्रूली वायरलेस ईयरफोन आया हुआ है repairing के लिए। इस ईयरफोन के अंदर प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जब इसको हम चार्ज करते हैं तो यहाँ पे हमारी रेड रंग की एलईडी तो जलती है, बट उसके बावजूद भी हमारे ये जो speaker हैं ये ऑन नहीं हो रहे, इनके अंदर साउंड नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे चेक करना है, कैसे रिपेयर करना है, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को भैया आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो अब जो मार्केट में इस टाइप के ईयरफोन आ रहे हैं, इनके अंदर क्या होता है कि हमारे इस बॉक्स के अंदर भी एक battery लगी होती है और ये जो हमारे speaker लगे होते हैं इनके अंदर भी battery लगी होती है। अब इसके अंदर क्या है कि जब हम इसको इस बॉक्स के अंदर डालते हैं, इसका ये चार्जिंग बॉक्स है, इसके अंदर हम इसको डालते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि हम नीचे से इसको सप्लाई देते हैं। ये देखिए इसकी चार्जिंग पिन है, सी टाइप का कनेक्टर लगा है इसमें। तो इससे क्या होता है कि हमारी ये जो speaker के अंदर हमारा जो एक छोटे-छोटे जो battery लगी होती है वो चार्ज हो जाती है और चार्ज होने के बाद हम इसको ऑन कर पाते हैं। तो इसके अंदर क्या होता है कि ऑन करने के लिए कोई बटन वाला सिस्टम नहीं होता, इसमें सिंपली एक सेंसर टाइप से होता है जो कि हम पीछे इस तरीके से इसको प्रेस करते हैं तो यहाँ से ये speaker हमारा ऑन हो जाता है। बट इस केस में ये ऑन नहीं हो रहा है, इसको हमने चार्ज करके भी देख लिया है। तो अब इस प्रॉब्लम को देखिए हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे ताकि हमें एक्चुअल में प्रॉब्लम का पता चल जाए कि भाई कौन सी चीज़ ख़राब है, battery ख़राब है या बटन में प्रॉब्लम है या फिर कोई और प्रॉब्लम है। तो इन चीज़ों को हम अच्छे से चेक करेंगे। तो इसको चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम इस बॉक्स को ही चेक करेंगे कि भाई बॉक्स से जो आउटपुट सप्लाई है, जैसे कि इसके अंदर क्या होता है जब हम इसको डालते हैं तो यहाँ पे दो पिनें आपको दिखाई दे रही हैं। अब इन दो पिनों को इसके अंदर देखिए, इस बॉक्स के अंदर देखोगे दो पिन इसके अंदर भी लगी हुई है। तो हम यहाँ पे इन पिनों पे पहले सप्लाई चेक करेंगे कि जब इसको हम चार्जिंग देते हैं, सप्लाई देते हैं तो इन पिन पे वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर यहाँ पे सप्लाई आ रही है तो भाई ये बॉक्स तो ओके है, फिर प्रॉब्लम हमारी यहाँ पे देखी जाएगी। तो इस तरीके से हम चेक करते जाएंगे। तो सबसे पहले हमें इस बॉक्स को ही चेक करना है क्योंकि ये हमारे speaker को चार्ज करने का काम करता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें इसको खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए देखिए यहाँ पे हम ओपनर का यूज करेंगे। तो ये देखिए ये मेरे पास ओपनर है, इसकी मदद से अब इसको हम खोलेंगे। तो यहाँ पे क्या है कि पूरे बॉक्स के अंदर कहीं पे भी आपको ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं पे भी पेच नज़र नहीं आएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो ओपनर है इसको इसके साइड में फंसाना है। ये देखिए यहाँ पे जो आपको स्पेस दिखाई दे रहा है इसके अंदर इसको फंसाना है और इस तरीके से इसको ऊपर की तरफ उठाना है। ये देखिए, ठीक है, बिल्कुल आसान है इसको खोलना। इस तरीके से मैंने उठाया तो देखिए ये पूरा का पूरा सर्किट हमारा ऊपर की तरफ उठ गया है और इसको हमें ऊपर की तरफ खींच लेना है। ये देखिए इस तरीके से आपको प्यार से निकालना है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। सिंपली हमारा एक सी टाइप का यहाँ पे जैक लगा हुआ है, कुछ आईसी वगैरह लगी हुई हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक हमारी battery भी लगी हुई है 3.7 वोल्टेज की, ठीक है। तो इस तरीके से इसके अंदर ये सिस्टम दिया हुआ है और यहाँ पे जो पिन वाली सिस्टम है, ये देखिए जो दो, दो पिन की हम बात कर रहे हैं वो इसके अंदर लगी हुई है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इन्हीं पिनों की वोल्टेज को हमें चेक करना है। तो यहाँ पे अभी तो हमारी मल्टीमीटर की प्रोब तो पहुंचेगी नहीं, तो हम क्या करेंगे, सिंपली ये जो दो पेच हैं इस पेच को भी हम खोल लेते हैं ताकि यहाँ पे हम सप्लाई देके इन पिनों के ऊपर वोल्टेज चेक कर पाएँ कि भाई यहाँ पे वोल्टेज हमें मिल रही है कि नहीं मिल रही है। अगर यहाँ पे वोल्टेज नहीं मिल रही है तो फिर इसी सर्किट के अंदर प्रॉब्लम होगी। अगर यहाँ पे वोल्टेज मिल रही है तो फिर हमें इनको देखना पड़ेगा speaker को खोल के, ठीक है। तो पहले हम इस चीज़ को कंफर्म कर लेते हैं। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें चेक करते चलना है ताकि आपको पता चल जाए कि एक्चुअल में प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो हम क्या करते हैं, सिंपली इस चीज़ को इस तरीके से खोल लेंगे। ये देखिए इस पेज को मैंने खोल लिया और इसको भी मैं इसी तरीके से खोल लेता हूँ। बिल्कुल आसान है इसको चेक करना। ये मैंने खोल लिया और उसके बाद ये जो battery है हमारी कुछ इसके साथ चिपकी हुई है, तो इसको भी हमें इस तरीके से थोड़ा सा अलग कर लेना है क्योंकि इस सर्किट को हमें बाहर निकालना है। तो इसको हम इस तरीके से करेंगे। ये देखिए यहाँ पे ये चीज़ें हमारी चिपकी हुई है, तो इस चीज़ का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है खोलते समय। जल्दबाजी आपको बिल्कुल भी नहीं करनी, तरीके से आपको खोलना है ताकि कोई भी नुकसान इसके अंदर ना हो। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको खोल दिया है। ये हमारा सर्किट अलग हो गया है यहाँ पे। और ये जो wire है ये हमारे यहाँ पे जो लाइट जलती है, आपको याद होगा कि यहाँ पे हमारी एक लाइट जलती है, तो वो इसकी wire यहाँ पे गई हुई है। तो हमें क्या करना है, सिंपली इन पिनों पे वोल्टेज चेक करनी है कि जब हम इसको सप्लाई देते हैं तो यहाँ पे हमारी चार्जिंग के लिए जो वोल्टेज निकलती है वो मिल भी रही है कि नहीं मिल रही है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसको चार्ज लगाएंगे। तो ये देखिए अब मैं इसको चार्ज लगा रहा हूँ यहाँ पे, इस तरीके से हम लगाएंगे चार्ज। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने चार्ज लगाया तो यहाँ पे रेड रंग की एलईडी यहाँ पे हमारी शो कर रही है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे वोल्टेज को चेक करना है। तो वोल्टेज को कैसे हम चेक करेंगे, मल्टीमीटर से। तो ये देखिए ये मेरा मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को हम डीसी 20 वोल्टेज पे सेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने मल्टीमीटर को 20 वोल्टेज पे सेट करा है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे वोल्टेज चेक करनी है। ये जो हमारी पिने हैं इन चारों पिनों पे हमें वोल्टेज चेक करना है। तो यहाँ पे हम सिंपली देखिए इस तरीके से वोल्टेज को चेक करके कंफर्म करेंगे कि यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज हमें मिल भी रही है चार्जिंग के लिए कि नहीं मिल रही है। तो हम इस तरीके से यहाँ पे देखिए पिनों को टच कर रहे हैं। तो आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो 5.2 के आसपास हमें वोल्टेज मिल रही है। इसका मतलब ये है कि भाई यहाँ पे तो सप्लाई आ रही है, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे दोनों को, इन पॉइंटों पे सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो 5.2 के आसपास वोल्टेज आ रही है।
तो यहाँ पे क्या है कि इन पिनों पे सप्लाई आ रही है, इनमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जो छोटी मोटी प्रॉब्लम आती है उसको मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या प्रॉब्लम आती है। कई बार ये जो पिन होती है ना, इनके ऊपर हमारा हल्का सा कार्बन आ जाता है। तो आप क्या करोगे, जैसे कि यहाँ पे आपने कंफर्म कर लिया कि हाँ भाई यहाँ पे सप्लाई आ रही है, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ऊपर की पिनें हैं इसको थोड़ा सा आपको बिल्कुल हल्का सा किसी पतले रेगमार या रेती से आपको रगड़ देना है। देखिए इस तरीके से हम रगड़ेंगे, हल्का सा करना है, ज़्यादा जोर नहीं लगाना, ताकि इनके ऊपर का जो कार्बन है वो हमारा साफ हो जाए। कई बार ना इनकी वजह से भी प्रॉब्लम बन जाती है। ज़्यादा तेज़ी से आपको नहीं करना, बिल्कुल हल्का हल्का सा करना है, ठीक है, क्योंकि ये पिनें काफ़ी बारीक और नरम होती हैं, तो आपको बिल्कुल प्यार से इसको करना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से साफ़ कर लिया है। तो यहाँ पे हमें आउटपुट में सप्लाई तो बिल्कुल अच्छे तरीके से मिल रही है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको अब दोबारा से उसी तरीके से पैक कर देंगे। देखिए यहाँ पे हम उसी तरीके से इसके अंदर पेज को टाइट करके इसको फिट करेंगे। तो मैं एक बार फटाफट पेज को टाइट कर लेता हूँ, फिर आपको फिट करना भी बताऊंगा इसको कैसे फिट करना है। तो ये देखिए मैंने इसके दोनों पेज को टाइट कर लिया है। अब हमें इस सर्किट को इस बॉक्स के अंदर फिट करना है। तो इसको फिट करते समय यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, इसके नीचे की तरफ हमारा एक बटन दिया गया है और इस सर्किट के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे एक छोटा सा बटन लगा हुआ है, एलईडी हमारी इस साइड में लगी है। तो आपको उसी हिसाब से इसको लगाना है, इस तरीके से, ना कि इस तरीके से। ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। अब ये देखिए इसका ढक्कन निकल गया, तो इसको हम इस तरीके से इसके अंदर लगा देंगे, ये इसके अंदर लग जाएगा। देखिए ये मैंने इसको लगा दिया और अब इस सर्किट को हम अंदर की तरफ डाल देंगे। जैसे आपने खोला था उसी तरीके से करना है। उसके बाद हम इसको प्रेस करेंगे तो ये देखिए प्रेस कर दिया और ये अपनी जगह पे सारी चीज़ें फिट हो चुकी है। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमारी बिल्कुल ओके हैं, बॉक्स के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब जो प्रॉब्लम है हमारी इन स्पीकरों के अंदर है। अब इनके अंदर क्या होता है कि कई बार ना ये जो पिने आप देख रहे हो, थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, ये पिने आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे भी कार्बन आया हुआ है। देखिए हल्का हल्का सा आपको कार्बन दिखाई दे रहा होगा और इसके अंदर भी हमारा कार्बन आया हुआ है, ये देखिए। तो इन कार्बन की वजह से भी कई बार प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपको क्या करना है, ऐसे कोई पतली चीज़ लेनी है या कोई भी पैनी चीज़ ले लो, आपको इस तरीके से इसको स्क्रैच करना है। इन कार्बन को आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है, क्योंकि कई बार ये पिनें हमारी उसी पिन के साथ टच होती हैं, तो कार्बन होने की वजह से कई बार ये ठीक से काम नहीं करती हैं। तो इस तरीके से हमें इसको लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हम कार्बन को अच्छे से साफ़ कर रहे हैं। आपको भी इसी तरीके से साफ़ कर लेना है। ये मैंने एक का कर लिया, दूसरे का भी मैं इसी तरीके से कर लेता हूँ, फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखाना चाहूँगा, तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके का इसके अंदर सर्किट होता है और जिन पिनों को मैंने साफ़ करा है ये हमारी पिनें ये वाली हैं। ये देखिए मैं इस सर्किट को आपको उठा के दिखाना चाहूँगा, बिल्कुल छोटा सा सर्किट होता है। अब इसके अंदर क्या होता है कि सब भी काम जो हमारे होते हैं वो लगभग आईसी से ही रिलेटेड होते हैं, आईसी के अंदर ही सारे फीचर होते हैं। तो यहाँ पे एक बार हम देख लेते हैं कि कोई कंपोनेंट्स हमें जला हुआ या फिर कोई ख़राब तो नहीं दिखाई दे रहा। तो यहाँ पे देखिए सिंपली हमारी ये आईसी लगी हुई है, ये देख लो, ये हमारी मेन आईसी होती है। तो अगर किसी भी speaker के अंदर ये ब्लूटूथ से कनेक्ट ना हो या फिर ऑन ना हो तो ज़्यादातर केस में हमारी यही आईसी ख़राब होती हैं। अब इसके अंदर हम और चीज़ें एक बार देख लेते हैं कि बाहर से हमें देखने में पता चल जाए कि कोई कंपोनेंट्स हमारा जला हुआ है या ख़राब है। तो यहाँ पे इस तरीके से देखने में तो सारे कंपोनेंट्स हमारे फ्रेश लग रहे हैं। तो यहाँ पे तो बोर्ड में तो मुझे अभी फ़िलहाल कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। अगर आईसी ख़राब होगी तो फिर भाई वो तो रिप्लेस करनी पड़ेगी और इनकी आईसी जल्दी से मार्केट में मिलती नहीं है। तो ऐसे में अगर आपके पास कोई पुराना ऐसा ही सेम मॉडल का सेट है तो आप रिप्लेस कर सकते हो। लेकिन फ़िलहाल हमने यहाँ पे देख लिया तो अभी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रही है। तो हम क्या करेंगे, अब इसको यहाँ से खोलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो इसके अंदर battery लगी है उसकी वोल्टेज को हम देखेंगे कि उसके अंदर भाई कुछ जान है कि नहीं है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि अगर इनकी battery भी ख़राब होगी ना तब भी ये हमारा ऑन नहीं होगा, तो ये भी प्रॉब्लम रहती है इनके अंदर। तो हम क्या करते हैं, इसको खोलने की कोशिश करते हैं। ये वैसे तो पूरा चिपका होता है, तो एक बार मैं इसको खोल लेता हूँ। बड़ी मुश्किल से ये खुला है क्योंकि बिल्कुल अच्छे तरीके से चिपका रहता है। तो इस तरीके से चलो ये खुल तो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से इसके अंदर हमारा ये speaker लगा हुआ है और यहाँ पे हमारी एक छोटी सी battery लगी हुई है। देख लो बहुत ज़्यादा छोटी battery लगी होती है इनके अंदर। और इसको भी हम थोड़ा सा निकालने की कोशिश करेंगे बाहर की तरफ ताकि आपको दिखा पाएँ कि क्या होता है भाई। ऐसी battery देख लेते हैं हम भी। बहुत ही छोटी battery होती है क्योंकि आप खुद समझ सकते हो कि बिल्कुल छोटा सा सर्किट है, इसी के अंदर सब कुछ दे रखा है हमारा। तो यहाँ पे इसको हम इस तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पे ये जो battery है इसकी जो wire है यहाँ पे बिल्कुल छोटी सी wire है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी wire को पहले इस सर्किट से अलग करना पड़ेगा। यहाँ पे ये जो wire है ना इसको हमें अलग करना पड़ेगा, तभी ये हमारी battery बाहर निकल पाएगी और तभी हम इसकी वोल्टेज को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम सिंपली क्या करते हैं, इसके wire के कनेक्शन हटा देते हैं ताकि इस battery को हम बाहर निकाल सकें। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने जैसे इसकी wire को हटाया ना तो पता चला कि ये सर्किट भी हमारा बाहर की तरफ निकल सकता है। ये देखिए ये मेरे को नई चीज़ पता चली है आज पहली बार। तो यहाँ पे इसका सर्किट हमारा पूरा ही बाहर आ गया और मैंने ना इसकी battery की wire को भी यहाँ से हटा दिया है। तो अब हम सिंपली क्या चेक करेंगे कि यहाँ पे जो वोल्टेज है वो हमारी battery के अंदर है कि नहीं है। अगर ये battery बिल्कुल डेड होगी होगी तो यहाँ पे हमें कोई भी वोल्टेज देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे इस चीज़ करेंगे तो यहाँ पे फिर से हमें मल्टीमीटर को लेना है और मल्टीमीटर को डीसी 20 वोल्टेज पे ही हमें सेट करना है। तो यहाँ पे मैंने सेट कर दिया और ये जो छोटी छोटी wire है इस पे ही हम चेक करेंगे कि भाई यहाँ पे हमारी वोल्टेज आ भी रही है कि नहीं आ रही है। तो इस तरीके से हम चेक करेंगे। ये देखिए मैंने इसको टच करा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई भी वोल्टेज हमें मल्टीमीटर की स्क्रीन पे नहीं शो कर रही है। इसकी जो speaker की battery है ये पूरे तरीके से हमारी ख़राब हो चुकी है। इसी वजह से यहाँ पे जब इसको हम बॉक्स के अंदर डालते हैं तो ये चार्जिंग हमारी शो नहीं कर रहे। सारे लोग ना मुझे कमेंट करके ये भी पूछते हैं कि सर इसकी जो battery है मार्केट में कितने रुपए की मिलती है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट में जो इस टाइप के जितने भी ईयरफोन आ रहे हैं ना, तो इनकी जो battery वगैरह अगर ख़राब हो जाए बाई चांस तो इनकी battery मार्केट में भाई यहाँ तो नहीं मिलती। अगर किसी भाई के मार्केट में मिल रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे शॉप पे ये चीज़ें पता करी हैं।
तो वहाँ पे भाई इनकी battery यहाँ की लोकल मार्केट में तो मुझे नहीं मिली। तो अब इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं कि अगर आपके पास कोई सेम मॉडल का ऐसा ही ईयरफोन है जिसका सर्किट या आईसी वगैरह ख़राब हो गई है और उसकी battery हमारी ओके है, तो आप उस ईयरफोन की battery को निकाल के इसके अंदर डाल के इसे यूज कर सकते हो। फ़िलहाल मेरे पास ऐसा कोई ईयरफोन नहीं है, तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए इसको वापस कस्टमर को दे दूंगा। अगर मेरे पास कभी ऐसा कोई पुराने मॉडल का ईयरफोन आएगा तो मैं इसे रिपेयर करके आपको video के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। तो Umeed Karta Hu कि आपको हमारी ये video पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर जरूर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए topic साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।